नमस्कार दोस्तों, HP GK hub YouTube channel में स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, junior office assistant IT post code नौ सौ उनतालीस की कंप्यूटर सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम जो है क्लास 10 को डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले हमने 9 क्लासें ऑलरेडी डिस्कस कर रखी हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखी हैं तो आप जो है प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें देख सकते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करें उससे पहले आपके लिए एक छोटी सी जानकारी देना चाहूँगा। अगर आप जो है JOA IT 939 post code के लिए special notes, MCQs, mock test, topic या सब्जेक्ट वाइज जो है वीडियो कोर्स लेना चाहते हैं तो आप यहां पर दिए गए WhatsApp नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। WhatsApp नंबर है 8278723715। तो चलिए दोस्तों, कंटिन्यू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो जो फर्स्ट question पूछा है, in M S Excel which functions will calculate the number of work days between six nine two thousand thirteen and eight twelve two thousand thirteen. तो इस डेट के बीच में जो आपके वर्किंग, वर्क डेज होंगे उनको कौन सा फंक्शन जो है कैलकुलेट करेगा। ठीक है दोस्तों, इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी हो जाएगा, वीक डे। ठीक है, वीक डे जो है इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। वीक डे जो है आपके जो वीक में डेज होते हैं उनको काउंट करता है। और ये स्पेशली इसमें क्या होता है, आप जो है डेट जो भी आपने फॉर्मेट डाला होगा उसे डालेंगे और साथ में जो है ऑप्शनल एक डालते हैं, जैसे वैल्यूज़ डालते हैं। अगर आपने 1 डाला, 2 डाला, 3 डाला तो ये उस टाइप से जो है रिटर्न करेगा। और बाय डिफ़ॉल्ट ये जो है आपका 1 जो है वो संडे के का होता है और जो आपका 7 होता है वो सैटरडे का होता है। ठीक है, 1 से 7 के बीच में ये वैल्यूज़ रिटर्न करता है। दोस्तों, आ, अगर आप जो हैं इस एक्सेल, पावर पॉइंट और एम एस वर्ड की डिटेल में वीडियो चाहेंगे तो तब भी आप जो है WhatsApp नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि उसमें जो है आपको पूरा डिस्क्रिप्शन पूरा डिटेल में जो है पढ़ाया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट question की बात करें, in M S Excel data maker on a chart are linked to data points in a worksheet therefore. तो जो आपका डाटा मेकर होता है चार्ट पे, ठीक है, जो कि लिंक किया जाता है आपका टू डाटा पॉइंट्स के लिए, तो डाटा पॉइंट्स के लिए जो आपका ये डाटा मेकर होता है एम एस एक्सेल में, तो वो क्या करता है, उससे क्या होता है आपका ये चार ऑप्शन दिए हैं यहाँ पे, तो इसके जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा। आप जो है you can change the position of data maker and that automatically change the data points value. ठीक है, जब आप जो है पोजीशन चेंज करेंगे, आपके पास जो है पोजीशन चेंज करने का ऑप्शन होगा डाटा मेकर का। अगर आप उस पोजीशन को चेंज कर देंगे तो आपकी जो भी डाटा पॉइंट्स होंगे उन वैल्यू, उनकी वैल्यू जो है वो चेंज हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट जो है आपका you can change a data point value and automatically that is drawn in a chart. तो आप डाटा पॉइंट की वैल्यू भी चेंज कर सकते हैं। ठीक है, डाटा मेकर जो होता है उससे आप जो है डाटा पॉइंट की वैल्यू चेंज करेंगे जो कि आपका ऑटोमेटिकली चार्ट जो है ड्रॉ कर देगा। ठीक है, तो ऑप्शन डी बोथ बी और सी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो question है, M S Excel uses the dash function when creating a data table. तो जब आप डाटा टेबल को क्रिएट करते हो तो आप कौन सा फंक्शन जो है यूज़ करते हैं? तो दोस्तों आप जो है डी फंक्शन का यूज़ करेंगे। डी जो फंक्शन है यहाँ पे टेबल, ठीक है, टेबल फंक्शन का यूज़ करके आप जो है डाटा यहाँ पे डाटा टेबल को क्रिएट कर सकते हैं। ओके, ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। ये आपका एवरेज के लिए होता है और ये काउंट करने के लिए होता है। नेक्स्ट जो question है आपका, in M S Excel to protect a worksheet you can choose protection and the protect sheet from the dash menu. तो अगर आपने एम एस एक्सेल में जो है वर्कशीट को प्रोटेक्ट करना है तो आप जो है चूज़ करोगे प्रोटेक्शन और प्रोटेक्ट शीट कहाँ से चूज करोगे? तो ये जो है आपका इसका करेक्ट आंसर जो है ऑप्शन सी हो जाएगा। आपने जो है टूल्स में जाकर टूल्स में जाकर जो है प्रोटेक्शन का या प्रोटेक्ट शीट का जो है ऑप्शन सेलेक्ट करना है, ठीक है, ऑप्शन सी जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो question है fifth question, in M S Excel you can open the highlight changes dialog box by choosing track changes from the dash menu. तो अगर कोई भी आपका हाईलाइट होता है, हाईलाइट चेंज होता है, ट्रैक चेंज का मतलब क्या होता है? ट्रैक चेंज का मतलब होता है अगर आपके डॉक्यूमेंट के साथ कोई छेड़छाड़ करता है तो आपका जो डॉक्यूमेंट है वो हाईलाइट हो जाता है। तो उसी हाईलाइट बॉक्स को आप कहाँ से चेक करोगे? वो दोस्तों आप चेक कर सकते हैं टूल्स में जाके, ठीक है, ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट हो जाएगा, टूल्स मेन्यू। नेक्स्ट जो यहाँ पे question है, in M S Excel three D reference is a in a formula. तो थ्री डी रेफरेंस का जो है फॉर्मूला क्या होता है? ठीक है, ऑप्शन इसका जो करेक्ट होगा डी होगा, ठीक है, ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट हो जाएगा, स्पेंस वर्कशीट, ठीक है। तो नेक्स्ट question की बात करें, what M S Excel feature can we use if you want to work with one record at a time. तो कौन सा फॉर्मूला आप यूज़ करेंगे जब आपने आप जो है काम करना चाहते हैं किसी एक रिकॉर्ड के साथ एक टाइम में, ठीक है। तो आपके पास चार ऑप्शन है, auto complete, auto filter, data form and all of these above. तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, डाटा फॉर्म से जो है आप काम कर सकते हैं one record at a time, ठीक है, option C will be correct answer. Next जो आपका ऑप्शन है, question है, in M S Excel what chart object is a horizontal and vertical line that extend across the plot area to make it easier to read and follow the values.
तो कौन सा ऐसा ऑब्जेक्ट है जो आके आपका हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन में एक्सटेंड होता है अक्रॉस अ प्लॉट प्लॉट एरिया, जो कि आपको रीड और फॉलो करने में इजी होता है। तो इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम दोस्तों कहते हैं ग्रिड लाइन। ठीक है, ऑप्शन डी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। ग्रिड लाइंस आपकी जो है ऐसे ऐसे लगी होती हैं, ठीक है, ग्रिड लाइंस ऐसे ऐसे, तो ऑप्शन डी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट question की हम बात करें, in M S Excel value used in a formula that does not change is called. तो एम एस एक्सेल फार्मूला में जो वैल्यूज़ यूज़ की जाती हैं और वो चेंज नहीं होती हैं तो उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम कहते हैं कांस्टेंट। ठीक है, कांस्टेंट कभी भी चेंज नहीं होता है। ओके, तो ऑप्शन बी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट question है आपका, in M S Excel which elements of the worksheet can be protected from accidental modification. तो आपका कौन सा एलिमेंट है जो कि आपका प्रोटेक्टेड होता है अगर कोई भी आपका एक्सीडेंटल मॉडिफिकेशन होती है उससे। ठीक है, तो इसका ऑप्शन जो है डी करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ these above. तो आप कंटेंट्स, ऑब्जेक्ट्स, सिनेरियोज सभी को जो है प्रोटेक्ट कर सकते हैं फ्रॉम एक्सीडेंटल मॉडिफिकेशन से। ओके, नेक्स्ट question है, in M S Excel comments, in M S Excel comments can be added to using cell using sorry जो आपका एक्सेल कमेंट होता है वो ऐड किया जाता है सेल्स में, तो किसके थ्रू आप जो है ऐड कर सकते हैं? चार ऑप्शन है, एडिट में जाकर कमेंट, रिव्यू में जाकर कमेंट्स, फाइल में जाकर comments, all of all of these above. तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी। ठीक है, रिव्यू में जाकर जो है आप कमेंट्स को ऐड कर सकते हैं। ठीक है, ये 2007 और 10 के बाद का जो वर्जन है। ठीक, और कई जगह आपको इंटरनेट पे जो है इंसर्ट में जाकर रिव्यू भी मिलेगा। ठीक है, लेकिन जो आप प्रैक्टिकली देखो तो रिव्यूज़ में जाकर आपको कमेंट्स मिल जाता है। ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट question है, in M S Excel how can you delete a record. तो एक्सेल में आप रिकॉर्ड को कैसे डिलीट कर सकते हैं? तो एक्सेल में आपका रिकॉर्ड जो है वो डिलीट होगा अपने सेलेक्ट डाटा में जाकर, सेलेक्ट डाटा फॉर्म और from the menu to open the data form dialog box, find the record and click the delete button. तो आपने क्या करना है, सेलेक्ट डाटा में जाकर आपने फॉर्म में जाना है और वहाँ पे data form dialog box open होगा, उसमें आपने रिकॉर्ड को फाइंड करना है और क्लिक कर देना है डिलीट बटन पे। ठीक है, ऑप्शन बी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट question है, in M S Excel documentation should include. तो एम एस एक्सेल में जो डॉक्यूमेंटेशन होती है उसमें क्या क्या इंक्लूड रहता है, उसमें जो है आपका destination and users of the output of the data, ये होगा आपका सोर्स ऑफ इनपुट डाटा होगा, information on the purpose of the workbook होगा और ऑल ऑफ these above. तो इसका करेक्ट आंसर जो है ऑप्शन डी हो जाएगा, ऑल ऑफ these above इसमें आएगा। ठीक है, Option D will be correct answer. Next जो question है, in M S Excel dash function append several strings one after the other. तो इसमें कौन सा ऐसा फंक्शन है जो मल्टीपल स्ट्रिंग्स को वन आफ्टर अनदर, मतलब एक के बाद एक ऐड करती है, ठीक है। अपेंड का मतलब होता है आपका ऐड करना, ठीक है, जोड़ना। मतलब कि अगर आपने कुछ ये लाइन लिखी है तो उसके अपेंड मतलब फाइल ऐड होगी, लेकिन जो भी कंटेंट आप लिखेंगे वो एंड ऑफ the content होगा, जो आपका लास्ट कंटेंट होगा उसके बाद ही ऐड होगा सब कुछ। तो इसके लिए कौन सी आप फंक्शन यूज़ करते हैं, कनकंटे कौन के जो आपका कनकेटनेट होता है, ठीक है, कनकेटनेट ये फंक्शन जो है यूज़ किया जाता है, ठीक है। ऑप्शन डी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा, कॉन्केटनेट, ठीक है। नेक्स्ट जो question है, the name box on the left of formula bar. तो जो आपका नेम बॉक्स होता है वो क्या करता है, वो सिंपली शो करता है नेम ऑफ सेल और रेंज करंटली वर्किंग ऑन, ठीक है। Option B will sorry option C जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट question है, in Microsoft Word shortcut key control plus W is used for. तो एम एस वर्ड में जो आपकी control plus W shortcut key है वो किस लिए यूज़ होती है, वो यूज़ की जाती है आपकी क्लोज करने के लिए करंट विंडो को, ठीक है। ऑप्शन सी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट question है, which shortcut key is use to spell check in M S Word. तो अगर आपने एम एस वर्ड में स्पेलिंग चेक करनी है तो उसके लिए आप जो है एफ सेवन की का यूज़ करते हैं, ठीक है। ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट question है, the minimum number of rows and column in Word table can have is. तो वर्ड टेबल में मिनिमम आपके कितने रो और कितने कॉलम होते हैं, तो एक रो और एक कॉलम होता है। ऑप्शन डी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट question है, which of the following is not paragraph formatting. तो दोस्तों पैराग्राफ की कौन सी इसमें जो है पैराग्राफ की फॉर्मेटिंग नहीं है, तो बोल्ड फेस जो है पैराग्राफ की फॉर्मेटिंग नहीं है। आप पैराग्राफ को अलाइनमेंट भी दे सकते हैं, इंडेंटिंग भी दे सकते हैं, मार्जिन भी दे सकते हैं, लेकिन बोल्ड फेस जो है इसकी आइडेंटिटी नहीं है। तो ऑप्शन डी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट question है, द वर्ड रैप फीचर. तो वर्ड रैप फीचर क्या करता है, ये करता है आपका जो भी कंटेंट होगा आपने लिखा हुआ, ठीक है, उसको ऑटोमेटिकली जो है मूव कर देगा टेक्स्ट को नेक्स्ट लाइन जब भी नेसेसरी होगा, ठीक है। आप यहाँ पे लिखते जा रहे हो लिखते जा रहे हो, जब आपका कंटेंट एंड में जाएगा तो वो ऑटोमेटिकली यहाँ से नेक्स्ट लाइन में चला जाएगा, ठीक है। In M S PowerPoint you can create a new presentation by completion of all of the following except. तो इनमें से आप सारे स्टेप्स को कंप्लीट करेंगे सिर्फ एक स्टेप को छोड़ के जब आपने न्यू प्रेजेंटेशन बनानी हो, ठीक है। तो आप जो हैं क्या करेंगे, ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन सी क्यों होगा? क्योंकि फर्स्ट जो ऑप्शन है, आप जो है new button standard tool bar से न्यू बटन पे क्लिक करके आप जो है न्यू प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। फाइल में जाकर न्यू में जाकर आप न्यू बना सकते हैं, कंट्रोल प्लस एन से आप न्यू बना सकते हैं, लेकिन आप clicking on file open, file open से सिर्फ आपकी फाइल ओपन होगी, नई फाइल नहीं बनेगी। तो ऑप्शन सी जो आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट question है, in M S PowerPoint the following is the default page setup orientation for slides in PowerPoint. तो कौन सी आपकी जो है by default page setup orientation है स्लाइड्स की पावर पॉइंट में? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, लैंडस्केप, ठीक है। लैंडस्केप जो है आपकी बाय डिफॉल्ट होती है। नेक्स्ट question है आपका, in Microsoft PowerPoint M S PowerPoint the entry effect as one slides replace another in a show is called. तो अगर आपका जो पावर पॉइंट में एंट्री इफेक्ट होता है, ठीक है, एक स्लाइड से जो है तो रिप्लेस होकर अनदर शो होगा, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं स्लाइड ट्रांजिशन, ठीक है। स्लाइड ट्रांजिशन ऑप्शन बी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो question है, objectives on the slide that holds text text are called. तो आपकी स्लाइड्स में जो टेक्स्ट का एरिया होता है, जिस जो आपका टेक्स्ट को होल्ड करता है, ठीक है, आपके ऐसे ऐसे जो है टेक्स्ट बने होते हैं बीच में, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम प्लेस होल्डर कहते हैं। ऑप्शन ए जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट question है, the hand out master contains place holders holders for all of the following except. तो जो आपका master hand hand out master है वो आपके प्लेस होल्डर कंटेन करता है सबके लिए, सिर्फ एक को छोड़ के, वो तो वो बताना है आपने को कौन सा है। तो ऑप्शन बी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा, टाइटल, ठीक है। टाइटल को छोड़कर सभी के लिए जो है ये प्लेस होल्डर्स को होल्ड करता है, चाहे आपका स्लाइड नंबर हो, फुटर हो या हेडर हो, ठीक है। तो दोस्तों ये थे आज के 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, इंफॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो मेक श्योर वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो दोस्तों लास्ट में फिर से आपके लिए एक रिमाइंडर देना चाहता हूं, अगर आप जो है complete notes, complete special notes, MCQs mock test या टॉपिक वाइज जो है वीडियोज़ कोर्स लेना चाहते हैं तो आप फ्रीली यहाँ पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर विदाउट एनी हेजिटेशन जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर है eight two seven eight seven two three seven one five. तो दोस्तों आपको तभी जो है ये कंप्लीट समझ में आएगा अगर जो है आप जो कंप्लीट डिटेल में जो है कोर्स करेंगे या जो है डिटेल में स्टडी करेंगे। तो होप दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।